एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का door mat, जिसके लिए हमने तीन कलर की ऊल ली है। इसी से हम door mat बनाएंगे, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके पहले एक बात और कहेंगे कि वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और देखिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो देखिए इस तरीके से आपको तीन कलर लेने हैं, आप कोई भी कलर ले सकते हैं, साड़ी चुन्नी दुपट्टे से भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं ऊल, ठीक है, इसी से हम बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम इस तरीके से मैंने इतना बना लिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो देखिए यहाँ पे आपको बिल्कुल सेम प्रोसेस में इस तरीके से फंदे डालने हैं, ठीक है। यहाँ पे देखें इस तरीके से आपको फंदे डालने हैं और ये बिल्कुल new design है जो मैं पहली बार अपलोड कर रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए आप बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बना पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको लेने हैं, यहाँ पे दस फंदे लेने हैं, यहाँ के जस्ट डबल लेने हैं। जो यहाँ पे अगर आप पाँच फंदे ले रहे हैं तो यहाँ पे दस लेने हैं और दो फंदे या तीन फंदे यहाँ पे आपको लेने हैं, पाँच फंदे यहाँ पे लेने हैं, दो आउटलाइन के लिए किनारे पे लेने हैं। उसके बाद देखिए सबसे पहले इस तरीके से मैंने इतना बना लिया, देखिए ताकि आपको आ, कम समय में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन समझ में आए। तो देखिए दो यहाँ पे हमने फंदे छोड़े, फिर दो छोड़े, फिर दो छोड़े, ठीक है। यहाँ से जब हम रो बुनते गए तो यहाँ पे दो दो करके छोड़ते गए और यहाँ पे हमने देखिए तीन फंदे बीच में लिए हैं ये आउटलाइन के लिए और दो फंदे आउटलाइन के लिए यहाँ पे लिए हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे बुनाई की। उसके बाद देखिए यहाँ से हम पलट देंगे। तो चलिए बिल्कुल स्टार्टिंग से ही आपको दिखाएंगे ताकि अच्छे से समझ में आ सके। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से और यहाँ पे हम एक दो दो फंदे बुने और पलट देंगे। अब देखें यहाँ से इसे लेंगे और यहाँ से एक, इसी तरीके से आपको दो दो फंदे करके छोड़ने हैं, ठीक है। इस तरीके से दो तीन चार पाँच छः और देखिए यहाँ से पलट पलट देंगे और पिंक कलर को हम आगे की साइड यहाँ पे लेंगे, ठीक है। इस तरीके से आगे की साइड लेना है यहाँ से और पिंक कलर को पिंक से बुनना है। एक दो तीन, तीन फंदे हमने यहाँ पे बुने, पलट देंगे। अब येलो कलर को आगे की साइड लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे हमने बुने, पलट देंगे। पिंक कलर को आगे की साइड लेंगे यहाँ से एक और सीधी साइड से दो और यहीं से पलट देंगे इस तरीके से।
आप देखिए यहाँ से सीधा बुनेंगे, किनारे का फंदा में उतारना है नेक्स्ट फंदे से एक, और देखिए इसे आगे की साइड करेंगे यहाँ से दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे देखिए यहाँ पे पांच फंदे हमने इसके बुने और दो फंदे इसके बुने। अब इसे आगे की साइड करेंगे यहाँ से एक, दो, तीन, और यहाँ से पिंक कलर को आगे की साइड और ग्रीन कलर से एक, दो, तीन, चार और देखिए यहाँ पे पाँच, दो फंदे हमने यहाँ पे बुन लेने हैं इस फंदे, और यहाँ पे हम तीन फंदे छोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे दो दो करके हम यहाँ तक की छोड़े हमने फंदे, तो यहाँ पे हम इस तरीके से दो फंदे छोड़ते हुए देखिए यहाँ से एक बार इस तरीके से पिंक कलर को येलो कलर को बुनेंगे और यहाँ पे दो फंदे छोड़ते हुए यहीं से हम पलट देंगे। ठीक है, इस तरीके से पलट देना। अब यहाँ पे येलो को हम येलो से बुनेंगे, इस तरीके से फिर से पलट देंगे और ग्रीन को ग्रीन से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हमने बुने, पलट देंगे और पिंक कलर को आगे की साइड लेंगे यहाँ से इस तरीके से। आप देखें यहाँ से एक, दो, तीन, तीन फंदे बुने, पलट देंगे और यहाँ से येलो कलर को हम येलो कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और यहाँ से पलट देंगे। देखिए इस तरीके से, ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा। और यहाँ से देखें सीधी साइड से लेंगे किनारे का फंदा। इस तरीके से हमने इतना डिज़ाइन बुना और देखें यहाँ से बिल्कुल डिज़ाइन बिल्कुल अलग तरीके का बनने वाला है। तो देखें यहाँ से अब इसे किनारे का फंदा उतारना है और नेक्स्ट फंदे से एक, और देखिए येलो कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और यहाँ से पिंक, एक, दो, तीन और यहाँ से देखें इस तरीके से हमें ग्रीन से लेना है, एक, दो, तीन, चार और यहाँ पे एक हमें येलो का छोड़ना है, एक ग्रीन का छोड़ना है, यहीं से पलट लेना है। ठीक है, यहाँ से हम पलट लेंगे और ऊपर की साइड इस तरीके से एक, दो, तीन, यहाँ तक कि कंप्लीट रो बनाएंगे। आप देखें जब हम यहाँ पे येलो कलर के सभी फंदों को दो दो करके छोड़ देंगे, उसके बाद जब यहाँ पे हमारे ये फंदे जो बचते हैं उसके बाद देखिए यहाँ से इस तरीके से एक फंदा उतारेंगे और देखिए यहाँ से यहाँ से इस तरीके से एक और दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब देखें इसे सीधी साइड से लेंगे, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे एक, दो और यहाँ पे दो फंदा छोड़ते हुए यहीं से हमें पलट देना है। यहाँ से अब ऊपर की साइड इस तरीके से एक, दो, सीधी साइड से बुनेंगे इस तरीके से, एक, दो, तीन, पलट देंगे और येलो कलर को आगे की साइड लेंगे। यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच और यहाँ से पलट देंगे सीधी साइड से, एक, दो। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे हमने इतना बनाया। उसके बाद देखें यहाँ से इसे उतारेंगे और नेक्स्ट फंदे से एक, दो, येलो कलर से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और यहाँ पे सीधी साइड से इस तरीके से। आप जो फंदे हमने देखे यहाँ पे ग्रीन कलर से छोड़े हैं, एक, दो, दो फंदे हमने छोड़ रखे उसे बुनेंगे और एक नीचे की साइड से और यहीं से पलट देंगे इस तरीके से। अब ऊपर की साइड हमें कंप्लीट रो बनानी है। अब देखिए यहाँ पे हमने जो येलो कलर के फंदे छोड़े थे उसे एक और दो, यहाँ से एक आगे के बुनेंगे, आगे का जो दो फंदे छोड़े थे वहाँ से यहीं से पलट देना है। उसके बाद अब ऊपर की साइड जो जैसा है वैसे ही बनाना है। आप देखिए यहाँ पे जो फंदे हमने दो दो करके छोड़े हैं उन सभी फंदों को नीचे की साइड बुनेंगे और इस तरीके से हमारी एक पत्ती कंप्लीट होगी। इसी तरीके से बार-बार, अ, रिवा-, अ, बनाते जाएंगे और हमारा door mat बनके रेडी होगा।